नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे आज के आपके राशिफल के बारे में। दोस्तों, आज आपका शिक्षा, स्वास्थ्य और रोजगार से संबंधित दिन कैसा रहने वाला है, आज हम इसके बारे में आपको बताएंगे। दोस्तों, आज आपके तीन काम बनेंगे, लेकिन इन तीन कामों को करने से पहले आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है और कौन कौन सी सावधानी बरतनी है, आज हम इसके बारे में भी आपको बताएंगे। दोस्तों, सबसे पहले जानेंगे हम आज के पंचांग के बारे में। आज दिनांक रहेगा 25 march 2023, मास रहेगा चैत्र पक्ष है, शुक्ल पक्ष तिथि रहेगी चतुर्थी, शनिवार सायं चार बजकर तेईस मिनट तक। दोस्तों, आज आपके लिए शुभ समय रहेगा दोपहर बारह बजकर तीन मिनट से दोपहर बारह बजकर बावन मिनट तक और अशुभ समय रहेगा, राहु काल का समय रहेगा प्रातः नौ बजकर चौबीस मिनट से प्रातः दस बजकर पचपन मिनट तक। दोस्तों, जाने आज आपका राशिफल कैसा रहेगा। दोस्तों, आज आप केवल अपने मन की ही सुनेंगे। घर में यह व्यवहार अशांति करा सकता है, लेकिन कार्य क्षेत्र पर इससे लाभ ही होगा। आज आपके उच्च प्रतिष्ठित लोगों से संपर्क बनेंगे। सार्वजनिक क्षेत्र पर आपकी छवि धनवानों जैसी रहेगी। सार्वजनिक अथवा धार्मिक कार्य के लिए स्वयं के कार्य को निरस्त कर सकते हैं। अध्यात्म में रुचि तो रहेगी, लेकिन किसी विशेष कार्य या साधने के लिए आडंबर करेंगे। दान पुण्य भी दिखावे के लिए ही करेंगे, फिर भी मान सम्मान में बढ़ोतरी ही होगी। दैनिक कार्य में थोड़ा विघ्न आने पर भी धन की आमद संतोषजनक रहेगी। मौसमी बीमारी के कारण सेहत को लेकर परेशान रहेंगे। दोस्तों, आज का दिन आपके लिए हानिकारक रहेगा। आज किसी न किसी रूप में आपके विचार कार्य उल्टा ही फल देंगे। कार्य व्यवसाय से लाभ की उम्मीद अंत समय में टूटने से मन नकारात्मक विचारों से भरेगा। जल्दबाजी में कुछ अनुचित कदम भी उठा सकते हैं, लेकिन इसका परिणाम निकट भविष्य में धन के साथ सम्मान हानि भी करा सकता है। महिलाएं आज कही सुनी बातों पर घर में कलह करेंगी, बाद में स्थिति स्पष्ट होने पर पश्चाताप होगा। आज जल्दी से किसी की बातों में न आए, अन्यथा मानसिक तनाव के साथ संबंधों में भी दूरी बढ़ेगी। व्यवसायी वर्ग कार्य क्षेत्र पर विशेष ध्यान दें, अनैतिक गतिविधियां होने की संभावना है। स्वास्थ्य में शिथिलता रहेगी। दोस्तों, जो आज आपके ये तीन काम बनने वाले हैं, ये काम आपके पहले से किए हुए हैं और ये इनमें और अधिक सुधार होगा। और इन सुधारों को करने के लिए आपको शनिदेव के मंदिर में जाना है और वहाँ पर पूजा पाठ करनी है, तभी आपके ये काम सिद्ध होंगे। दोस्तों, आज आपके लिए शुभ दिशा रहेगी उत्तर, शुभ अंक रहेगा नौ और भाग्यशाली रंग रहेगा पीला रंग। धन्यवाद।